दीपावली का त्योहार जैसे जैसे नजदीक आ रहा है वैसे वैसे बसों में भीड़ बढ़ने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। फिलहाल लोग विदर्भ के अनेक जगहों से सामान की खरीदारी करने के लिए nagpur बड़ी संख्या में आ रहे हैं। यहाँ से घर सजाने के साथ दूसरे उपयोग की सामग्री भी ले जा रहे हैं। भीड़ को देखते हुए बस ऑपरेटर भी सक्रिय हो गए हैं। आपको बता दें कि इस दौरान एसटी बस स्टैंड और एमपी बस स्टैंड पर लोगों की भीड़ बड़ी तौर पर देखी जा रही है। किराया भी 15 से 20 प्रतिशत तक बढ़ा है।
दीपावली का त्यौहार जैसे जैसे नजदीक आ रहा है वैसे वैसे बसों में भीड़ बढ़ने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। फिलहाल लोग विदर्भ के अनेक जगहों से सामान की खरीदारी के लिए nagpur आ रही हैं। आपको बता दें कि इस दौरान बस का किराया भी 15 से 20 प्रतिशत तक बढ़ा है। कई बसों में तो ज्यादा किराया देने के नाम भी सीट नसीब नहीं हो पा रही है, जिससे यात्री और बस कंडक्टर के बीच आए दिन बहस की खबरें आ रही हैं। आपको बता दें कि बसों में भीड़ भाड़ की शुरुआत तो दशहरे से ही शुरू हो गई है और आगामी 24 अक्टूबर को दीपावली है और जैसे जैसे दीपावली का समय नजदीक आएगा वैसे वैसे बसों में यात्रियों की संख्या भी बढ़ेगी। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।